जूनियर डॉक्टरों के साथ जो कुछ हुआ उस रात तक जूनियर डॉक्टर सेमिनार हॉल में ना होती तो शायद उनकी जिंदगी बन जाते हैं, लेकिन कोई न कोई और उस होने का शिकार होगा था, क्योंकि 9 अगस्त की देर रात संजय राय आदि कर अस्पताल यही सोचकर दाखिल हुआ था। क्या आज उसे किसी की आबरू लूटने का क्लिक करना है कि नहीं पता नहीं। इसके बाद वह अस्पताल के अलग अलग वार्ड में कोठी में कैसे कैसे घूमता भटकता रहा, आखिर कैसे सेमिनार हॉल पहुंचा ये कहानी आपको बताऊं से पहले एक तो बहुत दिनों से सुना रहा हूँ, थोड़ा सा एक दूसरी कहानी सुना था, उसके बाद उस कहानी बताऊंगा। इस कहानी को आप नाम दे सकते हैं पोलैंड। हाल ही घर घरों में लगता है जब किराए पर नजर आ रहा था। एक परिवार था, परिवार में माँ और बाप और बेटा। पिता अकेले कमाने वाले, वह नौकरी करते और घर चलाते। सपना ये था कि बेटे को पढ़ा लिखाकर अच्छा इंसान बनाया, जिंदगी में कामयाब बना है और उसी के लिए लगातार कोशिश करते रहते हैं, जो हर बाप और हम आपको पता है। सुबह जाते रात देर शाम तक ऑफिस से घर आते थे, नौकरी पर जाते, यही सिलसिला चलता रहा। बेटा पढ़ता रहा, धीरे धीरे स्कूल से कॉलेज पहुंचा। इधर पत्नी की एक शिकायत थी, क्या आप हमें वक्त नहीं देते हैं, हमारे साथ कभी बैठते नहीं, कभी हमारे साथ बैठकर तसल्ली से चाय नहीं पीते। और दिल्ली वो कहती तो पति गया था कि कोई बात नहीं, एक बार रिटायर हो जाओ, मृदा के बाद सारा वक्त तुम्हारे लिए, फिर हम दोनों हाथ में हाथ डालकर बैठेंगे, झूले पर चाय पिएंगे और खूब सारी बातें करेंगे। पत्नी हंसती समझाती के डाल रहे हैं, लेकिन जिंदगी चलती रही। धीरे धीरे वक्त बीता, बेटा पढ़ लिख कर इस काबिल बन गया कि नौकरी कर सके, अच्छी नौकरी लग गई। नौकरी लगी तो माँ बाप ने शादी कर ली, शादी हो गई। अभी धमक पाया, पिता रिटायर हो गए। अब रिटायरमेंट के बाद भी उनकी यह बात भूल चुकी थी, तो शुरू से कहती थी कि कोई वक्त तो हमें दे दो। वो कहते थे एक बार रिटायर होना सारा वक्त तुम्हारे है, लेकिन पति नहीं बोला था। रिटायर हो गया ते पति ने अपने उस घर के एक हिस्से में खुला एरिया का काफी वहां पर एक के झूलता हुआ था। पत्नी ने पूछा ये क्या है, बेटे ने पूछा, बहू ने पूछा। उन्होंने किसी को बताए नहीं, आराम से एक झोला बनवाया था। और उसके बाद एक शाम अचानक झूला रतन गया तो पत्नी से कहते हैं और मेरे साथ खुद चाय बनाई, चाय लेकर झूले के पास पहुंचे थे और दोनों पति पत्नी पहले चाय पीते हैं, फिर हाथ में हाथ डालकर पति पत्नी झूला झूल रहे हैं हौले हौले और एक दूसरे से बातें कर रहा है। उसके बाद पति कहता है याद रखूंगा ने कहा था कि भारत जिंदगी की सारी जद्दोजहद, सारे कश्मकश, सारी जिम्मेदारियों से आज़ाद हो जाओ तो फिर यह वक्त आ रहा है, तुम सही बात है करूंगा, तुम्हारे साथ रहूंगा।
और देखो मेरी सारी जिम्मेदारियां पूरी हो गई, बेटे की शादी नहीं कर दी, मैं रिटायर हो गया। अब हम पीसी तरीके से अपनी जिंदगी गुजार रही। वहीं हरा किसी ने उसे सारी बातें बताते हैं, अभी रूटीन बन गया है कि दोनों शाम होते ही हाथ में हाथ डालते झूले पर बैठे चाय पीते गप्पे मारते हैं। प्रोटीन व तो कई बार बहुत जो नौकरी करती वो भी गहराती वाले की शाम को या दोनों माँ बाप झूले पर बैठे हुए हाथ में हाथ डालकर टहल रहे हैं। धीरे धीरे से बार बड़े अजीब लगने लगी। अब उसने अपने पति से बोलना शुरू किया कि यह क्या है, ये को उम्र में सुमन मैं तुम्हारे माँ बाप हाथ पर हाथ पकड़कर धूल में बैठे रहते हैं, ये को शोभा देती है वो है। पहले तो ने समझाया इसमें क्या हो गया, लेकिन अब रोज रोज की बहू की शिकायत से फिर बेटा भी थोड़ा देर खड़ा हो गया। उसने कहा था मैं बात करूंगा, लेकिन क्या बात करें। अब ये सिलसिला चल रहा, झूले पर दोनों का हाथ में हाथ डालकर होती वह बैठते गप्पे मारते महुआ देखती उसे अच्छा नहीं लगता। भोग की उसका पति भी को सुन नहीं रहा है। एक दिन उसने अपने पति से कहा नगर की कि मैं सोच भी के काम ले बड़ी वाले पति ने हमारे पास है। उसने कहा छोटी बड़ी वाले दिनों में भी कमाते हैं, तुमने कमाते हैं, थोड़ा स्टेटस भी होगा तक है कि, लेकिन ये बताओ कहाँ करेंगे, जगह नहीं थी तो ओझा रहते थे, सबके पास एक कार पार्क करने की जगह दिया गया। तो उसने कहा हमारे पास एक कार पार्किंग की जगह जहां मम्मी पापा झूला झूलते दोनों ने जगह बनाई है, हम उस कार को वहां पार कर सकते हैं क्योंकि वह एक गेट था, घर का हिस्सा था और का अंत में आ सकते थे। तौर पर जगह पर पार करने के लिए बेटा कहता है, लेकिन वो तो मम्मी पापा बैठते हैं शाम को झूला झूलते चाय पीते हैं। तो थी क्या हुआ और यह अच्छा लगता। लोग क्या क्या बोलते हैं कि इस उम्र में देखो तुम्हारे माँ बाप इस तरह की हरकत कर रहे हैं जैसे कोई जवान जोड़ा करता है। तो उसने गांधी ने भी भी लगातार जिद कर रही है। किरने कार ले ली, पति गहरा पार्किंग की जगह दी। अब रोज रोज की बात से आकर फिर है मैं बेटा मांधाता थी का कार्ड ले लो, वही बात करें। अम्मान तो गया माँ बाप से बात करनी है, रोज माँ बाप के पास हिम्मत करके जाता है, अपने बाप से कहता है कि बता दें हम नहीं का दे रहे हैं। तो पिता सवाल पूछते हैं कि नहीं कार की जरूरत क्या, आवेदन हमारे पार्सोल में रहे है। फिर लोगों तो रखोगे, कहा कि वो बेड वाला नहीं है, उससे बड़ी कार लेने दोनों का रखें क्योंकि कई बार उसको ऑफिस में लेट हो जाता, कई बार मुझे जरूरत होती है।
कहा ठीक है तुम्हारे पैसे है, तुम्हारी सोच लो का काम करोगे। तब बेटा बड़े संकोच करते हुए कहता पापा आपने झूला लगाया गया वार्ता नहीं है तो हमारे वाले आराम से पार हो जाएगी। बेना कहता है लेकिन बेटा तुम्हारी माँ कितनी खुश होती है जब मैं शाम को उसके साथ बैठता हूँ, उसके साथ वक्त बिताता हूँ, बातें करता हूँ, चाय पीते हैं। तुम्हारी माँ को मारने से पहले इतना खुश थे जो अपडेट जब बोलने लगा तो बेटा ठोस कचरा में उसने कहा कि पापा आप क्या बात करता है, पता है आपको मेरी बीवी यह कहते हैं कि आप लोग हाथ में हाथ डालकर टहलते हैं, झूले में बैठते हैं और झूला झूल रहे होते हैं। पड़ोसी भी हमारे कई लोग कह रहे हैं तुम्हारे घर लिए क्या चल रहा, क्या हो गया तुम्हारे माँ बाप को पूरा। बाबा आप इस उम्र में आपको सत्संग में जाना चाहिए, अपने जैसे लोगों के साथ उठना बैठना चाहिए और अपने हाथ में हाल है। मम्मी के साथ झूला झूल रहे की शोभा नहीं देती, आपको अपनी उम्र के हिसाब से चीजें करनी चाहिए। पिता खामोश सुनकर रहता था, सही कहा था। उसका बाप खत्म हो जाती है। रात से सुबह होती है, बेटा ऑफिस चले जाते हैं। शाम को जब लौटकर आते हैं तो देखते हैं कि घर के बाहर टू लेट का एक वोट। बेताब हो देखकर हैरान की कि क्या है, घबराए हुए नजर आते हैं और उसके आप कहते हैं पापा ये क्या हमारे घर के बाहर ही आपने लगाया, किसान में लगा दिया, नहीं बता डाला। बुढ़ापे पर आपको तो पता इस घर में हम चार लोग रहते हैं, आप दोनों हम और हमारे जगह हैं जो आप किराए पर देंगे। तो उसने कहा बेटा असल में कल तुमने बात कही थी, मैंने ठंडे दिमाग से सोचा, तुम्हें सही कहा था, इस उम्र में मुझे ये सब हाथ में हाथ डालकर झूला नहीं दूंगा, लिए तुम्हारी माँ के साथ अपनी उम्र के लोगों के साथ रहना चाहिए, सत्संग में जाना चाहिए। सत्संग में कहाँ जाऊं तो मैंने तय किया कि मेरे जैसे कुछ और भी उम्र के लोग होंगे, पति पत्नी में ऐसी एक जोड़े को देना चाहता हूं, मेरी उम्र के हों जो रिटायर्ड हो, और वो बूंदाबांदी भी इसी घर में मैं और भूला का नाम और बैठेंगे और हम हमारे उम्र के लोगों में। तुमने बड़ा अच्छा मुझे ये रास्ता दिखाया, मैं खुश खुश। पापा हम दोनों बेटा जवान हो, नौकरी कर चुके हैं, तुमको अपने पैरों पर खड़ा होना सिखा, भाव भी कमा रही है हैं और घर ले लो। अब बेटे और बहू के पैरों तले जमीन खिसक गई, क्योंकि घर काफी बड़ा था और उन्हें पता था जो नौकरी करने रहे फैल रही है, ऐसे सकती हैं कि वह घर खरीद सकें और अपने घर से बाहर कर दिया तो फिर ये भी पता नहीं किसके नाम पर करता है। बेटे को बात सोच गया, फिर उसने जाकर होगा, लेकिन पिता दे रहा है। उन्होंने कहा कि तुम्हारी माँ से जो वादा किया तो माने और पूरी जिंदगी तुम लोग लिए दिया, अब तुम्हारे माँ लिए थी यदि पूरे का। इस कहानी के बाद में एक लाइन कहना चाहूँगा कि जो भी माँ बाप हैं और रिटायर्ड जिंदगी है।
बेशक उनके हालात बहुत अच्छी और उनकी भवन भी अच्छी होकर क्या ज़रूरी होते हैं, लेकिन फिर भी अपने जीते जी सब कुछ अपने बच्चों के नाम कभी मत कीजिएगा। क्या पता बच्चे और आपकी बहू की नीयत और सारी चीज़ें बदल जाए और उम्र के इस पड़ाव पर है, आपसे आपका ही छीन लिया। तुर्की देना तो बच्चों को, लेकिन अपने जीते जी ने जीते जी इसलिए नहीं क्योंकि आप प्रकार के साथ ही सके। ये कहानी बता मैंने क्यों सुनाई। जब मैं घर गया बहुत देर तक नींद नहीं आ रहे थे, तब मेरी बीवी ने मुझे ये कहानी सुनाई और ही कहानी सुनने के बाद सीधे दिल में उतर गए। मुझे लगा दो चीज़ मेरे दिल में उतर रही है, आप लोगों के दिल में उतरेगी, इसलिए कहानी सुनाई। Thank you साहब ये कहानी शेयर करने के लिए। अब आते हैं आज की कहानी के ऊपर। इतनी खूबसूरत कहानी के बाद फिर वही जम्मू क्राइम, खून खराबा बहुत बुरा लगता था, लेकिन क्या करें, मजबूरी भी है। खैर, बहुत सारे लोगों के में है, क्योंकि हर दिन कुछ न कुछ अपडेट हो रहा था। मैं लगातार kolkata की स्टोरी सुना संभाला था, लेकिन मुझे लगता है कि अब इसमें शायद पर बैठना जब तक बहुत बड़ा खुलासा ना होगा ने हफ्ते यानी मन में से मैं अपने पुरानी कहानी के सिलसिले पर वापस लौटूंगा। आज kolkata की जूनियर डॉक्टर के कहानी का लास्ट एपिसोड जब तक बड़ा खुलासा न हो जाए तब तक नहीं। आप सुनाने के सिर्फ बजाय के सीबीआई से दिल्ली की फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स के थी kolkata पहुंची। इनको पहुंचना इसलिए था कि सियालदाह कोर्ट में कुल 60 लोगों के पॉलीग्राफ टेस्ट में हैं। लाई डिटेक्टर का झूठ पकड़ने की मशीन के सामने धूप पकड़ने को करें टेस्ट होना था। और एक जमीन आरोपी संजय राय 2 अप्रैल उन्नीस को बलात्कार यह भी कहा जा रहा है वह जेल में थे, उसका जेल में होगा, लेकिन कुछ तकनीकी दिक्कतें आई तो इसलिए संध्या राय की पॉलीग्राफ टेस्ट नहीं हुआ। उसको झूठ पकड़ने की मशीन के सामने नहीं बिठाया गया, लेकिन इसके अलावा बाकी 4 लोगों के पॉलीग्राफ टेस्ट हो। इनमें से आधिकर अस्पताल के पूर्व प्रिंसिपल, वह दो जूनियर डॉक्टर जो 9 अगस्त की रात जिन्होंने जूनियर डॉक्टर के साथ खाना खाया था और उसके बाद बैठकर नीरज चोपड़ा का ओलंपिक सिल्वर पदक जीतते हुए देखा था। और ये दो इसलिए थे कि इनके फिंगरप्रिंट्स मिले थे, लेकिन इन दोनों ने साथ में खाना खाया था तो यह मानकर चला जा रहा है कि फिंगरप्रिंट्स खाना खाने के दौरान कही है, लेकिन इसके बावजूद उन दोनों के हो रहे हैं क्योंकि वह आखिरी बड़े अहम एक जो हाउस स्टाफ उसका और एक वॉलंटियर जो अपने आप को चश्मदीद बता रहा है और पुलिस को बयान दे रहा है, तो उसके लिए तो 6 लोगों के पड़ेगा। आप टेस्ट kolkata के सीबीआई दफ्तर है।
वहाँ पर फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स में इनके पहला टेस्ट के पॉलीग्राफ टेस्ट सवालों के जवाब जानने के लिए पर्याप्त में असल में होता आम आम लीमैन के हिसाब से आपको समझाता हूँ। इंसान के खास खास जिस्मों पर कुछ मशीनें लगाई जाती हैं, आखिर एक मॉनिटर होता है, उस उसको कनेक्ट किया जाता है। उसमें आपका पल्स रेट, आपका ब्लड प्रेशर, आपके दिल की धड़कनें, आपके पसीने, आपके लिप्स के आपके और बोल रहे हैं, आपके होंठ और आपकी मार्केटिंग उसका सपोर्ट कर रहे कि नहीं, आपकी आंखें, आपकी बॉडी के हरकतें, ये सारी चीज़ें मॉनिटर करते हैं, उन पर बैठे रहते हैं। जंगली जो सवाल जवाब होते हैं वहाँ या नाम पूछे जाते हैं, जैसे किया था कल तुम थे वहाँ, बताएगा हाँ या ना। कुछ सवाल ऐसे होते हैं जो थोड़े से लंबे हो जाते हैं, लेकिन जब भी किसी का पॉलीग्राफ टेस्ट होता है तो टेस्ट करने के लिए सबसे पहले जब सब कुछ रेडी हो गया तो उससे नॉर्मल बातें की जाती है ताकि पता चल सके कि मशीन सही काम कर रहा है कि नॉर्मल, मतलब जिसमें कोई रोक नहीं है। क्या से आपका नाम क्या है, छापता रहते हैं, आपने कहा पढ़ाई की, कल कहाँ थे, जब जो अभी सामने ही देख रहे गया था, एक घंटा पहले आप क्या कर रहे थे, आखिरी बार और का बैठे हुआ विकास किया गया था, दोपहर को लंच किया गया था। इस तरह के नॉर्मल सवाल जिसमें धूप सबसे को मारने में कोई फर्क नहीं पड़ता है। उसके बाद फिर शुरू होता है वो सवाल पॉलीग्राफ ये नाको टेस्ट में या फिर लाई डिटेक्टर टेस्ट में जो मैं अहम रोल प्ले करता है। उस सवालों की लिस्ट, सवाल अगर सही है तो फिर काम की चीज़ हो जाती है, लेकिन अगर आप साथ धूप से पकड़ रहे हैं और आपको पता ही नहीं निकलवाना गया उगलवाना क्या है, उस तरीके के सवाल ही नहीं है तो फिर मतलब नहीं। इसलिए ये टेस्ट करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट होता है कि कौन क्वेश्चन तैयार कर रहा है और सही कौशल तैयार कर रहा है उस बंदे से जिससे पूछा जा रहा है। तो ये होता है। और मैंने पहले भी कहा कि पॉलीग्राफ टेस्ट जो मशीनों के जरिए आपके हार्ट बीट, पल्स रेट, धड़कने, ब्लड प्रेशर, पसीने, लिप्स, इन सारी चीज़ों से पकड़ी जाती है। लाई डिटेक्टर टेस्ट भी इसे को कहा जाता है। नाको टेस्ट में इंजेक्ट किया जाता, इंजेक्शन लगाया जाता है कि मेडिसिन भी जाती हैं जिसे आपने बेहोश क्या हो जाता है, लेकिन ज़्यादा रहता है उतनी में होता, कुमार में रहता है, कुछ सुन समझ रहा होता है, दिमाग उसका चल रहा होता तो स्कूल को कहते हैं। तब इसके जरिए वैसे आपको पता है छह लोगों का पॉलीग्राफ टेस्ट इसलिए नहीं हो रहा है कि इस क्राइम में शामिल है।
बल्कि बेसिकली इसलिए हो रहा है कि इसके पीछे अगर सबूत मिटा रहा था तो उसकी माँ उसका मोटी क्या था, मकसद क्या था, जो सारी दिले हुई एफआईआर से लेकर सब कुछ में वो किसी ने कहा तो नहीं ही, किसी के कहने पर तो नहीं हुआ, वह सारी चीजें पूछे जाएंगे। संजय राय जो आरोपी हैं उससे पॉइंट के सवाल पूछे जाएंगे। अब यहाँ पर एक नई जानकारी आई, जानकारी है कि 9 अगस्त की रात संजय राय जवाब कर अस्पताल पहुंचा। सीसीटीवी की तस्वीर आपको कम दिखाई थी, पूरा फुटेज अब फैला दें तो अस्पताल में पहले अलग अलग जगहों पर नशे में घूम रहा था नर्सिंग, इसलिए आपको लड़खड़ाता नजर नहीं रहा। तो को आदि पीली मिट्टी के बहुत आदि होते हैं, बहुत ज्यादा सुना तो आपको डोलते हफ्ते में नजर नहीं आते हैं। तो इधर उधर घूम रहा है, कुछ अलग अलग कैमरून भी पकड़ा अलग अलग जगहों पर, यहाँ तक कि एक कोटी में ही वह दाखिल हो गया रात को करीब चार के आसपास में। चार के आप पाती उससे पहले सेमिनार हॉल में जाने से पहले चार बजकर तीन मिनट पर सेमिनार हॉल में दाखिल हुआ था को चार बजकर तीन मिनट से पहले की बात है। मैं क्यों? क्योंकि इस हॉस्पिटल में जैसे में ऑपरेशन थिएटर है, इमरजेंसी को छोड़कर बाकी जो डिपार्टमेंट के उस शाम के बाद बंद होते हैं, कई होती या खाली होता है। कई औरती में तो ऐसे होते हैं जो काफ़ी जाकर आराम करते हैं। तो है ये था कि किसी ऑपरेशन थिएटर में अगर कोई नर्स या जूनियर डॉक्टर या कोई भी एक लेडी मिल जाए तो वो उसको अपना शिकार बना है, मतलब थाम कर आया था। क्या मुझे क्या करना है। और इसलिए वह जब सीसीटीवी कैमरे जिन लोगों ने देखे, विटनेस है बहुत ट्विटर में लगातार जब दाखिल हो रहा है तो बेल बजाकर उस कमरे में जाकर आकर उस कमरे में, कभी उस वार्ड में, इस वार्ड में, यहाँ तक कि वो भी यानी का ऑपरेशन थिएटर में भी। और फिर वो पहुंचता है सेमिनार। जब सेमिनार और पहुंचा तो उसे पता नहीं था कि जूनियर डॉक्टर वहां सो रही है। वहां भी उसी शिकार की तलाश में पहुंचा था कि कोई तो मिले। जब वहां पहुंचा और उसने देखा सेमिनार हॉल साउंड प्रो, तो जोसे ने सीबीआई के उन्होंने ये कहा कि उस रात जहां पर भी उसे अकेले में कोई ऐसी जगह है या कोई भी मिलेगा वह जरूर हमला करता था, कराया था। बदनसीबी के सेमिनार हॉल में गया और सेमिनार हॉल में अगर उस जूनियर डॉक्टर के अलावा एक दो लोग और होते तो शायद जूनियर डॉक्टर उसके शिकंजे से बच जाती। एक और भी आई है कि जो जूनियर डॉक्टर थे, उम्मीद है अब सेमिनार हॉल में ये जूनियर डॉक्टरों से चुके एक साल सीनियर थी। टेक्सास इसलिए लोग लेती है सोई नहीं थे क्योंकि यहाँ फेल मेल और फीमेल की भी बात आ गई थी। ये जूनियर डॉक्टर की क्लिनिक जूनियर एक दो फीमेल होती और एक दो से तीन लोगों ने सेमिनार हॉल में तो शायद लिए इंसिडेंट दूसरा नहीं होगा। पर क्या की तो ये थी आज की कहानी।